नमस्कार मित्रों, Ankita's education adda में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ एक Science TLM जिसके द्वारा हम बच्चों को पीएच वैल्यू के आधार पर Acid और बेस अर्थात अम्ल और क्षार के बारे में बताएँगे। तो यहाँ पर मैंने दो कलर का पेज लिया है, एक रेड और एक पर्पल। आप पर्पल के जगह पे स्काई ब्लू या ब्लू कलर भी ले सकते हैं। और इसके बाद से हमने हाफ हाफ लेते हुए एक ब्लॉक बना दिया। अब रेड की तरफ को हम सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। इसी तरीके से पर्पल पार्ट को भी हम इक्वल सेवन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे हमें zero to fourteen blocks ready करने हैं। बीच वाले पार्ट्स में आएगा हमारा सेवन नंबर। अब हमने यहाँ पे एक सर्कल बना दिया, आप चाहें तो बना सकते हैं या फिर बिना बनाए भी यहाँ पे लिख सकते हैं। तो बीच वाले पार्ट में जो कि इक्वल इक्वल है सेवन, यह है हमारा न्यूट्रल, उदासीन। अब seven two six five four three two one zero red part, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen purple part. अब हमने स्ट्रिप्स इसी तरीके से लेनी है रेड छोटे से बड़े क्रम में। उसी तरीके से हम पर्पल साइड में भी छोटे से बड़े क्रम में स्ट्रिप्स लगा लेंगे। तो यह शो करता है कि जितना ही सेवन से अगर हम पीछे की तरफ जाते हैं सिक्स फोर थ्री, वैसे ही पदार्थ की अम्लीयता बढ़ती है, एसिडिक नेचर बढ़ता है। और जैसे ही हम सेवन से आगे की तरफ बढ़ते हैं eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, उतना ही उसका बेस क्वालिटी बढ़ता है, अर्थात क्षारकता बढ़ती है। तो इससे यह शो हो रहा है। अब हम यहाँ पे एक विबग्योर का क्रम देते हुए लगा दिए हैं सर्कल। आप चाहें तो एक कलर एक तरफ रेड और एक तरफ पर्पल भी लगा सकते हैं। हमारे पास सेट्स अवेलेबल थे तो मैंने इस तरह से विबग्योर का क्रम देते हुए लगा लिया है, जैसे कि red, pink, then orange, green, sky blue, purple. तो यह हमारा TLM रेडी हो चुका है। अब मैंने यहाँ पे नंबरिंग कर दी है और आप यह देख सकते हैं सेवन नंबर पे प्योर वाटर है, न्यूट्रल। अब जिधर से जा रहे हैं सिक्स फाइव फोर, उसका एसिडिक नेचर बढ़ेगा। सबसे अधिक एसिडिक नेचर किसमें होगा? जिसका पीएच वैल्यू जीरो होगा। इसी तरीके से अगर हम बेस की बात करें तो सबसे अधिक बेस नेचर किसका होगा? जिसका पीएच वैल्यू फोर्टीन होगा। तो उसमें बेस, उसका अल्कलाइन नेचर बढ़ता जाएगा, उसकी क्षारकता बढ़ती जाएगी। तो इस तरह से हम पीएच वैल्यू के आधार पर परिभाषा देते हैं कि जिसका पीएच वैल्यू सेवन से कम होता है वह अम्ल होता है और या अर्थात Acid होता है, और जिसका पीएच वैल्यू सेवन से अधिक होता है वह क्षार होता है अर्थात बेस होता है।
अगर हम बैटरी की बात करें, इसका पीएच वैल्यू ऑलमोस्ट ज़ीरो होता है। स्टमक Acid का पीएच वैल्यू वन के आसपास, लेमन जूस का पीएच वैल्यू टू के आसपास, वाइन सोडा का पीएच वैल्यू थ्री के आसपास, फोर होता है टोमेटो बनाना का, फाइव होता है ब्लैक कॉफ़ी का। यहाँ पे अब एसिडिक नेचर कम होते जाएगा जैसे वह सेवन की तरफ़ बढ़ेगा। सिक्स होता है मिल्क का और सेवन न्यूट्रल प्योर वाटर जो होता है वह न तो अम्ल होता है न तो क्षार होता है, न तो Acid न तो बेस। अब हम एट के से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमारा अल्कलीन नेचर अर्थात वह बेस का नेचर बढ़ेगा। सेवन पॉइंट फोर होता है ब्लड का, जिसे एट के आसपास मान लेंगे। नाइन होता है एग वाइट, टेन होता है पीएच वैल्यू हैंड सोप का, एलेवन होता है अमोनिया सॉल्यूशन का, ट्वेल्व होता है ब्लीच का। अब देखिए अल्कलीन नेचर यानी कि क्षारकता बढ़ रही है। थर्टीन होता है ओवन क्लीनर का और सबसे अधिक क्षारकता होता है फोर्टीन नंबर ड्रेन क्लीनर का। तो इस तरह से पीएच वैल्यू के आधार पर हम अम्ल और क्षार और उदासीनता के बारे में बच्चों को अच्छी तरीके से समझा सकते हैं। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।